हेलो एवरीवन, मैं Mithun Singh स्वागत करता हूं आप सभी का। आशा करता हूं आप सभी बहुत अच्छे होंगे। टीजीटी का आर्मी पब्लिक स्कूल का क्या सिलेबस रहने वाला है, क्या ब्लूप्रिंट है क्वेश्चन का, कितने क्वेश्चन किस सब्जेक्ट के किस बुक से आएगा, पूरी डिटेल्स में इन्होंने बता दी है। इस वीडियो में हम लोग जानने की कोशिश करेंगे इस बारे में। आपको पहले बता दूं, अगर आप आर्मी पब्लिक स्कूल के हैंड रिटन नोट्स मेरे लेने चाहते हो जिससे आपका एग्ज़ाम क्वालिफाई हो जाएगा, तो यहाँ से मेरी ईमेल आईडी देख लो, yourmithunsingh@gmail.com पे मेल कर सकते हो आप। इंस्टा पे होते हैं do follow me at the rate I Mithun Singh. देखिए, हैंड रिटन नोट्स की जो प्राइस है वो छः सौ निन्यानवे रुपये रखी गई है और सौ रुपये में आप जो है previous year question paper purchase कर सकते हो। तो चलिए हम लोग देखेंगे कि सिलेबस का क्या वेटेज है, क्या-क्या सेक्शन में कौन सा क्वेश्चन पूछा जाएगा। तो सबसे पहले देख लीजिए, मैक्सिमम मार्क्स जो होगा वो 200 नंबरों का होगा और नंबर ऑफ क्वेश्चन यानी कि 200 होगा। हर क्वेश्चन के लिए एक आंसर जो है वो आपको मिलेगा, एक मार्क्स मिलेगा। साथ में तीन घंटे की टाइम आपको दी गई है, यानी कि 180 मिनट आपको मिलेगा, जिसमें आपको जो है 200 क्वेश्चन को क्या करना है, सॉल्व करना है। अब वन बाय वन हम लोग जो है वेटेज देख लेते हैं, कितने क्वेश्चन का वेटेज कहाँ कहाँ रहने वाला है। तो सबसे पहला जो सेक्शन है करंट अफेयर्स और जीके का है, जो 20 क्वेश्चन आपका पूछा जाएगा, जिसमें नेशनल लेवल के करंट अफेयर्स, इंटरनेशनल लेवल के करंट अफेयर्स जो कि इंडियन से इंडियन कॉन्टेक्स्ट में होगा, इसके अलावा ग्लोबल लेवल के क्वेश्चन पूछे जाएंगे। देखिए क्वेश्चन कितने पूछे जाएंगे, आठ क्वेश्चन नेशनल लेवल, आठ क्वेश्चन आपका पूछा जाएगा जिसमें इंडिया शामिल होगा और चार इंटरनेशनल करंट अफेयर्स आपसे पूछे जाएंगे। पेडागॉजी, करिकुलम और एजुकेशन पॉलिसी मैटर की बात की जाए यानी कि सेक्शन बी की, तो यहाँ से 20 क्वेश्चन आपका पूछा जाएगा। देख लेते हैं कौन-कौन सा सब्जेक्ट इसमें रहने वाला है। Pedagogy of middle and secondary stage के लिए आठ क्वेश्चन, इसी तरह से एट क्वेश्चंस, इसी तरह से child psychology and inclusive education से four question and R T E right to education, new education policy 2020, N C F 2005 और लेटेस्ट एनसीएफ बियॉन्ड 2005 से आठ क्वेश्चन आपको यहाँ भी, एट क्वेश्चन यहाँ भी देखने को मिल जाएगा। अब बात करते हैं एकेडमिक प्रोफेंसी की, यानी कि आपकी जो सब्जेक्ट है, आपका जो सब्जेक्ट है उससे कौन-कौन से क्वेश्चन पूछे जाएंगे। देखिए सबसे पहला जो है सब्जेक्ट नॉलेज जो होगा वो क्लास सिक्स से लेकर टेन तक की एनसीईआरटी बुक से पूछी जाएगी, साठ क्वेश्चन पूछे जाएंगे और ये बेसिक क्वेश्चन रहेंगे, बहुत ही ईजी क्वेश्चन। इसके बाद आएगा मॉडरेट की, और मॉडरेट में जो है सिक्स टू टेन ही पूछा जाएगा और ये चालीस क्वेश्चन रहेगा, ये थोड़े से टफ रहेंगे। हायर की बात की जाए तो देखिए ये नाइन टेन से पूछा जाएगा चालीस क्वेश्चन, और सब्जेक्ट नॉलेज की बात की जाए नाइन टेंथ की, तो यहाँ से भी आपको 20 क्वेश्चन जो है एनसीईआरटी से देखने को मिलेगा। ये टीजीटी का सिलेबस मैंने आपके सामने रख दिया है और ये कंप्लीट सिलेबस मैंने आपको बता दिया। कोई भी अगर आपका डाउट रहता हो तो नीचे कमेंट करके पूछ सकते हो। नेगेटिव मार्किंग रहेगी, याद रखिएगा नेगेटिव मार्किंग रहेगी, तो ध्यान दीजिएगा, जो क्वेश्चन आपको आता है वही आप सॉल्व कीजिएगा। एक बार फिर से मैं बता दूं, नोट्स के लिए आप इंक्वायरी कर सकते हो छः सौ निन्यानवे रुपये में yourmithunsingh@gmail.com पे। इंस्टा पे हो तो मुझे फॉलो कर लीजिए और क्वेश्चन पेपर हंड्रेड रुपीज़ में आपको प्रोवाइड कर दिया जाएगा। यहाँ से आपको मेरी ईमेल आईडी और इंस्टा आईडी दिख रही होगी। Thank you so much for watching this video. नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करते हुए जाइएगा। Thank you so much.